नमस्कार, Ideas for You के इस अपिसोड में आप सबों का स्वागत है सक्सेस सीरीज के कई वीडियोस में हम चर्चा कर चुके हैं सक्सेस पाने के लिए कई चीजों को हाँ बोलना होता है जैसे अच्छी फ्रेंड्शिप, उसे आप हाँ बोलिए अच्छी बुक्स, उसके साथ समय बिताईए यानि राइटर के साथ आप सहमत है आप उन्हें हाँ बोलते हैं अच्छी संगती, उसे आप नहीं छोड़ते हैं इन सारे चीजों को जब आप अपने लाइफ में इंक्लूड करते हैं एक ऐसा माहोल क्रियेट होता है जहां लगातार आप सीखते जाते हैं और इंप्रूब्मेंट बनी रहती है आप इतना इंप्रूव करते हैं आप कम समय में स्मार्ट वर्क करके अपने लक्ष को अचीव कर लेते हैं लेकिन इस वीडियो को हम डेडिकेट करेंगे ना बोलने के प्रती अक्सर समाज में ना बोलना बहुत मुस्किल होता है लोग ना नी बोल पाते हैं और चुकी वे ना नी बोल पाते हैं उनका समय, पैसा और एनरजी तीनों इंगेज हो जाता है और इस तरीके से ये सिलसिला बना रहता है तो चलिए देख लेते हैं किन-किन छेतर में ना बोलने की आवश्यक्ता है अगर हम अपने लक्ष की और बढ़ रहे हैं तो यह तो कई सारी बाते हैं लेकिन कई सारी बातों में चर्चा करने के वजाए हम सिर्फ तीन बातों में फोकस करेंगे इस वीडियो में पहली बात incompatible friendship यानि ऐसी दोस्ती जहां तालमेल नहीं है कई लोग हैं दोस्ती के relation में लेकिन हर दोस्त अलग-अलग दोड को दोड रहे हैं हर एक की अलग skill set है, vision अलग है objectives अलग है और वे लोग फिर भी friendship में हैं ऐसे friendship से दूर रहना बहतर होगा इससे क्या होगा आपका जो vision है उसमें किसी प्रकार का dilution देखने को नहीं मिलेगा चीजे dilute नहीं होईंगी मिस्रित नहीं होईंगी आप उन्हीं चीजों को करते रहेंगे और उन्हीं दोस्तों के साथ रहेंगे जिनके साथ आपका vision, passion और mission ताल मेल रखता हो आप समझ गए होंगे ये पहली बात किस प्रकार से implement करनी चाहिए अगर आपने ना बोलना सीख लिया ऐसे लोगों से दोस्ती करना या दूरी बनाना और परहेज करना आपने सीख लिया तो फिर आप पहली जो बात है उसमें सफल हो जाते हैं दूसरी बात की तरप में हम चलते हैं उसमें चर्चा करते हैं public gatherings हम जिस समाज में रहते हैं social life में public gatherings को ना बोलना बहुत मुश्खिल होता है लोग चूकि पप्लिक गैदरिंग्स को नहीं बोल पाते हैं और वहां पे जाते रहते हैं और उनका समय, पैसा और एनरजी तीनों खर्च हो जाता है क्योंकि किसी भी चीज को अचीव करने के लिए पैसा, समय और एनरजी यह चाहिए होता है इसके बगैर आप चीजों को अचीव नहीं कर सकते आपके अंदर एकागरता होनी चाहिए तो ऐसी gatherings जहां में आपको जाना उचित नहीं है यानि आपके गए बगैर भी वहाँ पे काम हो सकता है तो कोशिस ये करें कि ऐसी gatherings से अपने आपको दूर रखें लेकिन कई ऐसी gatherings होएंगी जहां आपको जाना जरूरी है आपके बगैर वो gathering complete नहीं होगी कहीं पर आपको speeches देने हैं, आपको teachings देने हैं कई subjects को facilitate करना हो तो आप basic वहाँ पे जाईए पारिवारी सभाओं में आप जाया कीजिए लेकिन यूहीं आप public gatherings में टहलते मत रहिए हर invitation को आप हाँ मत बोलिए इसी में आता है public gatherings को organize करना कई बार घरों में public gatherings organize करी जाती है अगर किसी का बड़े हो, बेसक आप gathering organize कीजिए लेकिन हर event में organize करने की इस प्रकार की जो gathering है वो ज़रूरी नहीं है अगर आप हर चीजों में event gathering करते रहेंगे अपने घर में भी लोगों का आना जाना बना रहेगा time, पैसा और energy आपके साथ साथ आपके परिवार के लोगों का भी खर्च होता रहेगा इसलिए public events को आप जब हाँ बोलते हैं आप बड़े selective रहेए उन्ही gatherings में जाईए जहां पर आपका होना जरूरी है आपके होने से किसी को फाइदा है और किसी से आप कुछ सीख सकते हैं यानि आप उस gathering में कुछ ना कुछ परफॉर्म करने वाले हैं और अपने घर में भी जब आप gathering करते हैं उन्हीं बातों को ख्याल में रखें कि आपको अगर घर में gathering करनी हो तो क्यों करनी चाहिए कब करनी चाहिए कितने देर के लिए करनी चाहिए तीसरी बात food है यानि खान पान हम ऐसे देश में रहते हैं और ऐसी समाज में जीवन व्यतीत करते हैं जहां खान पान तै करता है किनके साथ कितना मजबूत relation है हमारा और संगती को खान पान define करता है और इसमें गलत भी नहीं है इसलिए चाहे पे बुलाया जाता है लंच पे डिनर पे या कोई विसेस gathering होती है तो food को ध्यान में रख कर gathering करी जाती है लेकिन एक leader को बड़ा selective होना पड़ेगा कि वो क्या खाएगा और क्या पीएगा यू तो अगर generally मैं कहूँ जो prohibited चीजें हैं उसको तो नहीं खाना चाहिए नहीं पीना चाहिए लेकिन उसके अलावा भी कई सारी ऐसी चीजें हैं जो health के लिए ठीक नहीं होता है जैसे कई oily चीजें आप लगातार खा रहे हैं अगर आप बड़े goal को achieve करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं तो खान पान में ध्यान देना बहुत जरूरी है उचित मातरा में खाएं सही समय पर खाएं सही चीज को खाएं ओवरीटिंग तो नहीं करनी चाहिए लेकिन कई सारे लोग हैं जो खान पान पे ध्यान नहीं दे पाते हैं उनके सामने जो आया वे खाते जाते हैं और कई वार मना करना भी सच में मुस्किल हो जाता है लेकिन अगर खुद आप प्लान करते हैं किसी चीज को खाने पीने के लिए तो आप सेलेक्टिव रहे अगर आप लीडर है तो और कम समय में स्मार्ट वर्क करके आप बड़े अचीवमेंट को टार्गेट करना चाहते हैं तो खान पान में ध्यान देना बहुत जरूरी होता है मैं आसा करता हूँ अगर ये वीडियो आपको इनफर्मेटिव लगा इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें अपने परिचितों तक पहुँचाने के लिए इसे सेर्वी करें इसी प्रकार के वीडियो में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर हिट करें इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में बहुत जल्द तब तक के लिए धन्यवाद